नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक प्लीज़ अवश्य करिए। आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं जो हमारा HHP loco होता है, अगर उसमें AIR BRAKE self TEST करना है तो कैसे किया जाएगा और इसको क्यों किया जाता है। तो जब भी हमारी एयर ब्रेक से संबंधित कोई ट्रबल लोको में आ जाएगा, जैसे हमारा बीपी नहीं प्रेशर मेंटेन हो रहा है या हमारा पीसीएस नॉकआउट होने के बाद नॉर्मल नहीं हो रहा है और प्रेशर पूरा नहीं बन पा रहा है, या कोई भी न्यूमेटिकली ट्रबल शूटिंग हम अटेंड कर रहे हैं और हमको सफलता नहीं मिल पा रही है किसी कारण से, तो उसमें हम क्या करते हैं, पहले MAB circuit breaker का रिसाइकिल करते हैं और कभी-कभी सीसीबी यानी कंप्यूटर सर्किट ब्रेकर का भी रिसाइकिल करते हैं। लेकिन इसके पश्चात भी अगर हमको सफलता नहीं मिल रही है तो हमको AIR BRAKE self TEST करना पड़ेगा। अब AIR BRAKE self TEST चूँकि डिस्प्ले से होता है और हमारे लोगों में कई टाइप के डिस्प्ले हैं, तो उसको अभी हम आगे दिखा देते हैं कि किस प्रकार के डिस्प्ले में हम कैसे self test करेंगे। self test करने से पहले हमको लोकों में कुछ पहले से तैयारी करनी पड़ेगी self test करने से पहले। तो सबसे पहले हमको क्या करना है कि हमको गाड़ी खड़ी रखनी है जिससे रोल डाउन ना हो। तो हम पूरी गाड़ी में ब्रेक लगा देंगे और उसके बाद एस ए नाइन को अप्लाई कर देंगे और हैंड ब्रेक और लकड़ी के गुटके से इसको क्या करेंगे, सिक्योर कर देंगे, ताकि अब हमारा इंजन और लोड रोल डाउन ना होने पाए। उसके बाद हमको करना है कि दोनों साइड के, दोनों साइड के हमको बीपी और एफपी एंगल का हमको क्लोज रखना है। तो सामने का तो एंगल का क्लोज रहता ही है और लोड साइड का भी हम क्लोज कर देंगे। और AIR BRAKE self TEST करने के लिए एमआर प्रेशर हमारा होना ज़रूरी है। एमआर प्रेशर आठ से दस केजी पर सीएम स्क्वायर के बीच में होना चाहिए। साढ़े सात केजी पर सीएम स्क्वायर मिनिमम है इसका, इससे कम होगा तो AIR BRAKE self TEST नहीं हो पाएगा। और अब हमको दोनों कंट्रोल स्टैंड ठीक से सिक्योर कर लेना है। करना क्या है, तो थ्रॉटल हैंडल हमको आइडल करना है, रिवर्सर हैंडल हमको न्यूट्रल करना है आइसोलेशन स्विच को हमको आइसोलेट पे रखना है। ई आर और जी एफ का जो स्लाइडर स्विच होता है, अगर डबल कैब है तो ये असिस्टेंट साइड होगा और सिंगल कैब है तो हमारे लॉन्ग हुड कंट्रोल स्टैंड में होगा। इसको भी हम क्या कर देंगे, ऑफ। उसके बाद जो हमारा वर्किंग कंट्रोल स्टैंड है, अगर सिंगल कैब है तो एक ही कैब में दोनों होते हैं, एक वर्किंग कंट्रोल स्टैंड एक नॉन वर्किंग। और अगर कैब है तो एक वर्किंग कैब होगा, एक नॉन वर्किंग कैब। तो वर्किंग कैब या वर्किंग कंट्रोल स्टैंड में हम क्या करेंगे, ए नाइन को रिलीज पे रखेंगे, एस ए नाइन हमारा अप्लाई रहेगा और लीड एंड ट्रेल स्विच यानी एल एन टी स्विच कहाँ पे रहेगा, लीड पे रहेगा। और नॉन वर्किंग वाला ए नाइन हमारा एफ एस पे रहेगा, एस ए नाइन हमारा रिलीज रहेगा और एल एन टी स्विच हमारा ट्रेल पे रहेगा। अब इतनी चीज़ें करने के बाद अब हमको डिस्प्ले पे मेनू में जाके self test पे जाना है और self test को सेलेक्ट कर लेना है। ये self test नॉर्मली तीन से पाँच मिनट इसमें लगता है। जो सीमेंस वाले और डुअल कैब के लोको हैं उसमें 140 से 180 सेकंड लगेगा और जो पुराना मेधा का लोको है उसमें तीन से पाँच मिनट तक लगेगा। और ये self test हम करेंगे, उसके बाद हमारा जो प्रॉब्लम है न्यूमेटिक का वो दूर हो जाएगा। अब ये self test करते कैसे हैं ये अब डिस्प्ले से आप देख लीजिए कि अलग-अलग डिस्प्ले में कैसे कैसे AIR BRAKE SELF TEST किया जाता है। ये डिस्प्ले मेधा वर्जन का है। अगर ऐसा डिस्प्ले लगा होगा हमारे लोकों में तो सबसे पहले हम self test करने के लिए मेन मेनू बटन हम दबाएंगे। उससे यहाँ पे चार पैरामीटर लिखेंगे। पहले पे आएगा डाटा मीटर, सेकंड पे आएगा हमारा self test और थर्ड पे आएगा फॉल्ट आर्चीव और फोर्थ पे आएगा ट्रैक्शन मोटर टीएम कटआउट। तो हम मेन मेनू पहले दबाएंगे, उसके बाद हम कर्सर से ये जो नेविगेशन की बना हुआ है नीचे, इससे हम दो नंबर पे self test को हाईलाइट करके एफ थ्री बटन से इसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद इसमें पासवर्ड का ऑप्शन मांगेगा, तो पासवर्ड हम one two three four five लिखेंगे और एफ थ्री से इसको कंटिन्यू करेंगे, फिर ओके के लिए एफ थ्री बटन फिर प्रेस कर देंगे। जब ये करेंगे तो उसमें फिर कैसा आएगा, ऑटो टेस्ट आएगा, कंप्यूटर टेस्ट आएगा, इनपुट आउटपुट टेस्ट आएगा। तो हम ऑटो टेस्ट को सेलेक्ट करेंगे एफ थ्री से। उसके बाद AIR BRAKE SELF TEST आएगा, और उसको भी हम F3 से सेलेक्ट कर लेंगे। जो नीचे इसमें हमारे फंक्शनल की F1, F2, F3, F4 दिख रहा है, इसके ऊपर जो लिखा होगा, जैसे इस समय का स्क्रीन देखिए क्या है, F1 के ऊपर प्रीवियस लिखा हुआ है, F3 के ऊपर स्क्रॉल लिखा है, F4 के ऊपर प्रिंट लिखा है। तो ऐसे हर बार F3 के ऊपर ही सेलेक्ट लिखा रहेगा तो F3 को दबा दबा कर सेलेक्ट करते रहेंगे। और जब Air Brake Test को हम सेलेक्ट कर लेंगे तो फिर उसमें कंडीशन आएगा, जैसे रिवर्सर हैंडल सेंटर पे, throttle idle, loco is not moving, isolate switch in isolate position, ये सब लिख के आएगा। तो ये सारी क्रियाएँ हमने पहले कर ली रखी हैं। फिर F3 से इंटर हम कर देंगे। F3 से जैसे ही इंटर हम करेंगे, अब स्टार्ट Air Brake Test का मैसेज आएगा और Air Brake self test हमारा स्टार्ट हो जाएगा। जब हमारा Air Brake self test start हो जाएगा तो डिस्प्ले में भी लिख जाएगा Air Brake Test in progress. और हमारी जितनी भी गेज हैं, चाहे वो ER और बीपी वाला हो, बीसी वाला हो और एयर फ्लो इंडिकेटर वाला हो, ये सारे गेज क्या होंगे, ये अप और डाउन करेंगे, क्योंकि जो हमारा कंप्यूटर है अब वो सभी न्यूमेटिक सर्किट को, एयर ब्रेक से संबंधित जितने भी वाल्व हैं उनको, आ, सिग्नल भेज के टेस्ट करेगा और सारे सर्किटों को वो टेस्ट करेगा, कंप्यूटर के द्वारा होगा। तो बार-बार हमको हिसिंग साउंड मिलेगी, प्रेशर का गिरना, और ये सारे जितने भी हमारे गेज हैं इनकी निडल अप और डाउन होती हमको दिखाई पड़ेगी। तो ये सब उसका self test का ही पार्ट है। ये होने दीजिए, आपको कुछ नहीं करना है, आप केवल वेट करिए। लगभग 3 से 5 मिनट लगता है Air Brake self test होने में। जब Air Brake self test पूरा हो जाएगा उस समय Air Brake Test success का मैसेज आएगा और उसको हम F4 से एंड कर देंगे, क्योंकि F4 के ऊपर उस समय एंड लिखा रहेगा। F4 से एंड करेंगे और फिर F4 से एग्जिट भी हो जाएँगे। उसके बाद क्रू मैसेज पे हम जाएँगे तो वहाँ पे A9 handle को 60 सेकंड इमरजेंसी पोजीशन पर रखने का मैसेज हमको मिलेगा और जब हम उस मैसेज के अनुसार A9 को इमरजेंसी पे रख देंगे तो 60 सेकंड बाद वो मैसेज फिर चेंज होगा कि penalty brake recovered, keep A9 in run position for BP charging या टारगेट। तो जब ये मैसेज मिलेगा तो हम A9 को रन पे कर देंगे। उसके बाद हमारा पहले ER बन जाएगा, उसके बाद बीपी प्रेशर बन जाएगा और ब्रेक सिलेंडर प्रेशर भी हमारा शो करेगा। अगर सारे पैरामीटर हमारे नॉर्मल हैं, इसका मतलब हमारा self test successful रहा।
और अगर पैरामीटर नॉर्मल नहीं है, इसका मतलब self test सक्सेसफुल नहीं रहा। अब हमको दूसरे कंट्रोल स्टैंड से भी self test करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए ये EMD का डिस्प्ले है। इसमें भी हम पहले मेन मेनू को दबाएंगे, उसके बाद हमारे सामने पैरामीटर जो खुलेगा उसमें हम इस नेविगेशन की से कर्सर को self test पे ले जाएंगे और F3 के द्वारा उसको सेलेक्ट कर लेंगे। और self test में जाके जैसे जैसे मेधा वाले में था सेम प्रोसेस इसमें करना है। कहने का मतलब हमको डिस्प्ले में self test को सेलेक्ट करना है और पासवर्ड अगर मांग रहा है तो बाय डिफ़ॉल्ट 1 2 3 4 5 ही पासवर्ड होता है। और उसके बाद हम Air Brake self test को सेलेक्ट करेंगे। वही वो कंडीशन पूछेगा कि हमारा लोको मूव तो नहीं कर रहा है, रिवर्सर सेंट्रल में है, थ्रॉटल आइडल में, आइसोलेशन स्विच आइसोलेट है, तो ये सारे कंडीशन हमने फुलफिल कर रखा है। उसको F3 से फिर हम इंटर कर देंगे और हमारा air brake self test start हो जाएगा। यहाँ पे सीमेंस का डिस्प्ले देखिए आपको दिख रहा होगा। इस टाइप का अगर आपके पास डिस्प्ले है तो सबसे पहले आप ये सेवन नंबर की आप सेलेक्ट करेंगे जिस पे लिखा हुआ है सिस्टम फंक्शनिंग। जब ये आप टच कर देंगे तो इसी सेवन नंबर के ऊपर दोबारा लिख जाएगा self test, यानी दोबारा फिर आपको सात नंबर ही प्रेस करना पड़ेगा। फिर self test का आएगा और यहाँ पे कई पैरामीटर आ जाएंगे। तो हम नेविगेशन की से ये अप और डाउन वाले से हम क्या करेंगे, Air Brake self test को सेलेक्ट करके और उसको इंटर कर देंगे। तब इस सीमेंस वाले डिस्प्ले वाला अगर लोको है तो इस तरह हम उसमें Air Brake self test करेंगे। डुअल कैब अगर लोको है तो हमारे कंट्रोल स्टैंड में ही इस टाइप का डिस्प्ले लगा होता है। उसमें हम मेन मेनू को पहले एक नंबर से सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहीं पे हमारा लिख जाएगा डायग्नोस्टिक सिस्टम। डायग्नोस्टिक सिस्टम को सेलेक्ट करेंगे। पहले देखिए हम लिखे दे रहे हैं, पहले मेन मेनू में जाएंगे, मेन मेनू के बाद हम जाएंगे डायग्नोस्टिक सिस्टम में, और जब डायग्नोस्टिक सिस्टम वही एक नंबर के ऊपर आएगा, डायग्नोस्टिक सिस्टम को जब सेलेक्ट करेंगे तब हमको सिस्टम लिखा हुआ दिखेगा। फिर हम सिस्टम को सेलेक्ट करेंगे तब हमारे तीन नंबर के ऊपर self test लिख के आएगा, तब हम self test को सेलेक्ट कर लेंगे। इस तरह इस डुअल कैब वाले लोको में अगर इस टाइप का डिस्प्ले लगा हुआ है तो इस तरह उसमें self test किया जाएगा। तो इस तरह HHP loco में Air Brake self test कर लिया जाएगा। हमने आपको सारे डिस्प्ले से भी बता दिया है। self test एक बार रिपीट कर लेते हैं। self test क्यों किया कि बीपी प्रेशर मेंटेन नहीं हुआ था, या पीसीएस नॉकआउट होने के बाद जब हमने ए नाइन को एफएस पर 10 सेकंड रखा या इमरजेंसी पर 60 सेकंड की पेनाल्टी आई वो रखा, उसके बाद भी रिकवर नहीं हो रहा है, तब हमको MAB ब्रेकर का रिसाइकिल और सीसीबी सर्किट ब्रेकर का रिसाइकिल करने के बाद भी अगर हमारा प्रॉब्लम दूर नहीं होता है तो हम ये Air Brake self test करते हैं। उसके लिए तैयारी क्या होना चाहिए? गाड़ी खड़ी होके एस ए नाइन लगा रहे, हैंड ब्रेक लगा रहे, लकड़ी गुटके लगे रहें, दोनों side B P F P angle काक बंद होने चाहिए, एम आर प्रेशर आठ से दस हो, थ्राटल आइडल, रिवर्सल न्यूट्रल और आइसोलेशन स्विच आइसोलेट हो। वर्किंग कंट्रोल स्टैंड में A nine release, S A nine apply, L N T lead और नॉन वर्किंग में A nine F S, S A nine release और एल एन टी ट्रेल पे। अब डिस्प्ले पे self test हम सेलेक्ट करेंगे। जितने भी टाइप के डिस्प्ले हैं हमने आपको अभी दिखा दिया कि उसमें कैसे Air Brake self test पे जाते हैं, और उसको सेलेक्ट करने के बाद जब उसको सेलेक्ट करेंगे self test in progress आ जाएगा, फिर हमको वेट करना है। अगर पासवर्ड मांग रहा होगा तो पासवर्ड हमारा होता है one two three four five, ये पासवर्ड हम डाल देंगे। उसके बाद हम वेट करेंगे। मेधा का लोको है तो हमको तीन से पाँच मिनट समय लगता है, और सीमेंस का है या डुअल कैब का है तो एक सौ चालीस से एक सौ अस्सी सेकेंड लगता है। उतनी देर में सभी पैरामीटर की नीडल ऊपर नीचे चलेगी और एयर हिसिंग साउंड भी मिलेगी। और जब ये पूरा हो जाएगा, air brake self test end का मैसेज आएगा, तो उसके बाद हम देखेंगे क्रू मैसेज में तो साठ सेकंड की पेनाल्टी वो शो कर रहा होगा। तो अब हमको जब साठ सेकंड की पेनाल्टी वो शो कर रहा है तब ए नाइन को हमको इमरजेंसी पे रखना है साठ सेकंड। उसके बाद जब मैसेज आएगा कि रन पे रखिए तो हम ए नाइन को रन पे कर देंगे, जिससे हमारा पी सी एस रिकवर हो जाएगा और बी पी प्रेशर और सारे पैरामीटर सब बिल्डअप हो जाएंगे। इस तरह हमारा air brake self test successful हो जाएगा। अगर नहीं हो रहा है तो फिर हमको दूसरे कंट्रोल स्टैंड से Air Brake self test भी करना पड़ेगा। तो I hope सभी टाइप के डिस्प्ले में आप लोग Air Brake self test करना समझ गए होंगे। Thank you.